नमस्कार दोस्तों, मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल SUJAY FANTASY में आपका स्वागत है। आज हम लोग जो बात करने वाले हैं वो माइनर लीग टी ट्वेंटी के मुकाबला जो होने वाला है उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। और पूरे वीडियो को ध्यान से देखना, समझना कि क्या करना है क्या नहीं। ATL VS ATF के बीच में जो मुकाबला होने वाला है उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। फैंटेसी टिप्स देखो, तबीयत ख़राब चल रहा है इस वजह से वीडियो वगैरह नहीं आ पा रहा था, अभी भी ख़राब ही है, बट चलो आ, किसी भी ढंग से मैं वीडियो बना करके आपको दे दूँ पहले। तो इस वीडियो में आपको मिलेगा क्या क्या, फैंटेसी टिप्स, सारे प्लेयर का फुल स्टैट्स और लास्ट में हम लोग ड्रीम इलेवन का टीम डिस्कस करेंगे analysis करने के बाद, ठीक है। तो चलो हम लोग यहाँ पे बात करते हैं भाई। आगे देखोगे तो माइनर लीग टी ट्वेंटी का ये मैच जो सीरीज है उसका चलने वाला है ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पे, यानी कि रात को आपको ये मैच होता हुआ दिखेगा छब्बीस अगस्त आज के दिन। एक सौ छप्पन रन यहाँ पर एवरेज स्कोर बनता है, तो ये समझ लेना बारिश की कोई संभावना अभी तक तो मुझे देखने को नहीं मिली है। किस ग्राउंड पे होने वाला है तो Atlanta cricket field Georgia USA में होगा, इंडिया नहीं, ठीक है। तो ये थोड़ा ध्यान रखना। और बैटिंग फ्रेंडली यहाँ पर पीछे बैट्समैन को थोड़ा ज़्यादा सपोर्ट मिलता है और बॉलर में पेसर को यानी फास्टर को यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा सपोर्ट आपको देखने को मिलने वाला है, तो ये थोड़ा ध्यान रखना, ठीक है। अब चलो नीचे बात करते हैं। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि telegram चैनल से अगर अभी तक ज्वाइन नहीं किया हो तो इस वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में telegram का लिंक मिल जाएगा, जल्दी जा करके ज्वाइन कर लेना अगर अभी तक ज्वाइन नहीं किया हो तो, ठीक है। अगर बात करते हैं आगे तो देखो इसमें आपको पाँच सौ रुपये कमाने का गिव अवे भी है और उसमें आपको कैसे करना है कुछ मैं आपको बता देता हूँ, तो सिंपल सा ट्रिक है। कमेंट सेक्शन में जाना है, hashtag A T L versus A T F लिखना है, <coughs> ठीक है। और आपको लिखना है कि सबसे ज़्यादा पॉइंट ड्रीम इलेवन पे बैटिंग सेक्शन से कौन सा बंदा देगा उसका नाम लिखना है, और सबसे ज़्यादा पॉइंट ड्रीम इलेवन पे बॉलिंग सेक्शन से कौन देगा उसका नाम लिखना है। अगर आपका ये जवाब सही हो जाता है तो आराम से आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलो आगे वीडियो को बढ़ाते हैं, दोनों टीमों के प्लेयर का स्टैट चेक करते हैं, फिर चलेंगे ड्रीम इलेवन पे। तो गाइज अभी तक अटलांटा फायर की जो टीम है ना वो दो मुकाबला खेल के आ रही है और दोनों के दोनों मुकाबला ये जीत के आ रही है, ठीक है। अटलांटा फायर ATF, देखो दोनों का एक का नाम है ATL और एक का नाम है ATF, अटलांटा फायर और उसका ATL का अटलांटा लाइटनिंग, कन्फ्यूज़न मत हो जाना। ये दोनों के दोनों मुकाबला जीत के आ रही है। अब इनका देखो playing 11 आपको इसी अकॉर्डिंग आपको खेलते हुए दिखेंगे सारे बंदे, केनार लुइस, जैन सैयद, आरुण जोन्स, नासिर हुसैन, मतलब ऐसे ही अकॉर्डिंग आपको खेलते हुए दिखने वाले हैं विथ बैटिंग ऑर्डर। अब मैं प्लेयर का स्टैट्स आपको समझा दूँ अच्छे ढंग से ताकि आपके लिए कोई परेशानी ना हो। यहाँ से आपको केनार लुइस खेलते हुए दिखेंगे, राइट हैंडेड बैट्समैन है, अट्ठारह और बावन रन का पारी आपको खेलता हुआ दिखा है। पहले मैच में अठारह बनाया और दूसरे मैच में बावन रन बनाता हुआ दिखा है, मतलब ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, परफॉर्मेंस में कोई दिक्कत नहीं रहेगा। जैन सैयद, इनका रिसेंट देखो ये जो दो, दो मैचेस मैं दिखा रहा हूँ वो दो मैचेस जो अभी रिसेंटली खेला है उसमें परफॉर्मेंस और उससे पहले इसका क्या परफॉर्मेंस रहा है वो भी मैंने लिख रखा है, ठीक है। इकहत्तर पाँच पैंतीस छब्बीस तीस ठीक ठाक है।
और उससे पहले बयालीस और एक परफॉर्मेंस करके आ रहा है, तो यहाँ पर भी आपको ठीक ठाक करता हुआ दिख रहा है, तो जैन सैयद को भी लेकर जा सकते हो। उसके बाद आता है आरोन जोन्स, सर्दी बहुत खतरनाक वाला है भाई, राइट हैंडेड बैट्समैन और लेग ब्रेक गुगली आपको बॉलिंग करता हुआ दिखेगा। यहाँ पे देखोगे तो तीन ओवर डाला, पैंतीस रन बनाया, एक विकेट भी निकाला। यहाँ पे दो ओवर डाला, एक विकेट निकाला, बारह रन भी बनाया। इंपॉर्टेंट बनेगा, बल्कि कैप्टन भी बना सकते हो। <coughs> तो यहाँ देखो भाई <coughs> नासिर हुसैन है, बहुत ही तगड़ा वाला खांसी है भाई, फिर भी मैं वीडियो दे रहा हूँ आपको, बस इस चीज़ की वजह से लाइक कर देना। राइट हैंडेड बैट्समैन, और ये भी चार ओवर डाल रहे हैं और एक विकेट निकाला बाईस रन बनाते हुए, और दूसरे मैच में भी चार ओवर डाला, तीन विकेट निकाला, ठीक है, तो इंपॉर्टेंट बंदा बन जाता है। उसके बाद नीचे देखोगे तो हमारे हैमिल्टन है, विकेट कीपिंग सेक्शन से देखेगा आपको छप्पन रन बनाता हुआ दिखा था फर्स्ट मैच में, उसके बाद नहीं खेला, मतलब बैटिंग ऑर्डर नहीं आया इनका, तो इनको आप लेकर के जा सकते हो। उसके बाद आते हैं कॉर्नर ड्राई और right right arm medium faster, दो विकेट निकाला है फर्स्ट मैच में तीन ओवर डालकर, और दूसरे मैच में पाँच विकेट निकाला है, मतलब समझ रहे हो किस लेवल का बंदा है, तगड़ा वाला परफॉर्मेंस करके देगा, ठीक है। नीचे आते हैं तो जय पाठक आपको दिख जाते हैं, जीरो रन कुछ खास नहीं है। ईशांत शर्मा कुछ खास आपको, हालांकि दूसरे मैच में दो ओवर डाल के एक विकेट निकाला था, बट इंपॉर्टेंट नहीं बनेगा, जिसके कुछ खास स्टैट्स नहीं है, मैं उनके बारे में डिस्कस नहीं करूंगा, वीडियो लंबा करने से तो कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। ऋषि पांडे मुझे कुछ खास नहीं लगे हैं। अमीला अपोंसो ये आपके लिए ठीक ठाक बन सकता है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है, चार विकेट निकाला था फर्स्ट मैच में, इस भले ही दूसरे मैच में विकेट नहीं मिला, लेकिन बंदा बहुत ही तगड़ा वाला है, कभी परफॉर्मेंस करके दे सकता है। जेरेमी गॉर्डन ठीक ठाक है बॉलर, ओके ओके। रिडवांस पैलेस कुछ खास नहीं है, और विराज वाघेला ये भी कुछ खास नहीं है, और बाकी सारे बेंच के प्लेयर आते हैं, इनमें से कोई खेलता है तो विद स्टैट्स मैं आपको बता दूंगा। तो दोस्तों ये हो गई सारे कुछ बात मैंने आपको समझा दिया है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कीजिए, और चैनल पे नए अगर आए हो, जो हमारे रेगुलर व्यूअर्स हैं उनके लिए मैं नहीं बात कर रहा, वो तो किए रहेंगे, अगर आप नए आए हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, रोज़ाना वीडियो आपको इस चैनल पर देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो बेल आइकन दबाकर ऑल भी कर लेना। आप चलो जल्दी से दूसरी जो टीम है उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो अटलांटा लाइटनिंग की जो टीम है, अब इनका देखो दो मुकाबला ये खेल के आ रही टीम, पहला मुकाबला जीत गई थी, दूसरा मुकाबला ये हार के आ रही टीम। अब इनके टीम के परफॉर्मेंस कैसा है क्या नहीं है वो सारा कुछ मैं आपको आगे डिस्कस करके बताते चलूँगा। अब ये देखो इनका playing 11 है, इसी अकॉर्डिंग ये बैटिंग ऑर्डर इनका आपको देखने को मिलने वाला है, ठीक है। तो ये तो देख लेना, चाहते हो तो स्क्रीनशॉट भी आप लेकर के जा सकते हो। उसके नीचे देखोगे तो आपको मार्क पार्चमेंट दिख जाएंगे, बाईस रन और सैंतीस रन आपको बंदा बनाता हुआ दिख रहा है, परफॉर्मेंस भी अच्छा खासा है, ओपनिंग भी करता हुआ दिख रहा है, ठीक ठाक बैट्समैन है, right hand batsman, off break bowling भी करता है, लेकिन यहाँ पर बॉलिंग नहीं डाल रहा है। अब यहाँ उन्मुक्त चंद हैं, आपको मालूम होगा इंडिया के खिलाड़ी हैं उन्मुक्त चंद, और आईपीएल में ये बहुत अच्छा कर, कर रखा था शायद मुंबई इंडियंस से, तो ध्यान रखना यहाँ पर भी आपके लिए अच्छा खासा करता हुआ दिखेगा। हालांकि पहले मैच में तीस बनाया, दूसरे मैच में आठ रन बनाया, लेकिन बंदा तगड़ा वाला है, परफॉर्मेंस आपको अच्छा खासा करके देगा, ठीक है। नीचे देखोगे तो सागर पी पटेल बत्तीस और तेरह रन बना करके आ रहा है, ये भी ठीक ठाक इनका स्टैट्स है। हुसैन तलत, ये बंदा पाकिस्तान का खिलाड़ी है, left hand batsman, right arm medium faster आपको बॉलिंग करता हुआ दिख रहा है, पच्चीस रन एक विकेट चार ओवर है, उन्नीस रन जीरो विकेट चार ओवर है। <coughs> कुल मिला करके देखोगे ना तो चार चार ओवर वो आपको बॉलिंग डाल रहा है, प्लस बैटिंग भी अच्छा खासा कर रहा है, तो आप लेकर के जाना। कैसियस बटन कुछ खास उतना मुझे नहीं लगा है, सत्रह रन और नौ रन एक विकेट तीन ओवर बना रहा है, बाकी मुझे कुछ खास पिक नहीं लगा है। तो अगर आपके टीम में जगह बन पाएगा तो ही रोटेट करना, वरना ड्रॉप कर सकते हो। हीथ रिचर्ड्स उतना कुछ खास मुझे नहीं लगा गाइस, तो मैं अभी के लिए प्रीफर नहीं करूँगा। जुनैद सिद्दीकी, आप इनका देखो, बॉलर बहुत ही तगड़ा वाला है ये, और कभी भी विकेट निकाल के दे सकता है आपको। तो चार ओवर में एक विकेट निकाला है और दूसरे मैच में भी चार ओवर डाला था बट विकेट नहीं मिला, तो पंद्रह रन बनाया है। रोमेरियो किंग कुछ खास नहीं बनेंगे। पंकज कुमार राव का देखोगे ना, पंकज कुमार राव का देखोगे ना तो राइट आर्म मीडियम और चार रन एक विकेट चार ओवर है और एक विकेट यहाँ पे तीन ओवर है, ठीक है। इनका भी ठीक ठाक स्टैट्स वगैरह है। हीर पटेल का देखोगे तो कुछ खास नहीं बनेगा। फानी सिंह महादारी का देखोगे ना तो एक विकेट बंदा फर्स्ट मैच में निकाल के आ रहा है और दूसरे मैच में भी एक विकेट निकाला है तीन ओवर डाल करके। लेफ्ट आर्म मीडियम फास्टर आपके लिए बॉलिंग करता हुआ दिखेगा, ठीक ठाक बन सकता है, डेथ में डालता है, ठीक है। उसके बाद बाकी सारे आते हैं बेंच के प्लेयर, कोई खेलता है तो विद स्टैट्स मैं बता दूंगा। तो दोस्तों ये बात हो गई दोनों टीमों के प्लेयर के स्टैट्स। अब हम लोग चलेंगे ड्रिलन पे, एक अच्छी सी टीम बनाने का प्रयास करेंगे, देखते हैं कैसे टीम बना पा रहे हैं हम लोग। तो गाइस चलो अब यहाँ से हम लोग टीम बनाते हैं। विकेट कीपिंग सेक्शन से देखोगे तो हमारे हैमिल्टन है, अच्छे खासे पिक बनेंगे आपके लिए, और उन्मुख चंद है, आप इनको भी रख लो तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। दोनों को मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से रख लिया है। अगर वीडियो को लाइक नहीं करो तो कर लो यार, और डिस्क्रिप्शन में लिंक है telegram का, जल्दी जा करके ज्वाइन कर लेना, ठीक है। और सब्सक्राइब नहीं करो तो वो भी कर लेना। यहाँ से नासिर हुसैन है, जैन सैयद को भी आप ट्राई कर सकते हो। अभी के लिए मैं केनार लुइस को रखूँगा, ठीक है। और मुझे यहाँ से और कोई बंदा कोई खास नहीं लग रहा है। जैन सैयद के लिए अगर जगह बनेगा तो फिर मैं लेकर के जाऊँगा, अभी के लिए तो मैं नहीं रख रहा हूँ, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन पे अरुण जॉन्स हैं, पार्चमेंट हैं, और ये बंदा क्या है, हीर पटेल। चाहते हो लेकर के जाना तो लेकर जाओ। हुसैन तलत को मैं रखूँगा, और नीचे से मुझे और कोई खास बंदा नहीं दिख रहा है। अब आते हैं बॉलिंग सेक्शन पे, सी ड्राई अपोंसो, और यहाँ पे एक बंदा है ये पंकज कुमार राव, आपको मैंने बताया था इनका स्टैट्स कितना तगड़ा वाला बंदा है। जुनैद सिद्दीकी है, इंपॉर्टेंट बंदा बनेगा, आप इनको रख लो, ठीक है। और मुझे यहाँ से और कोई खास तो कोई नहीं दिख रहा है जिसको मैं अपने टीम में लेके जाऊँ, ठीक है। तो ये सारे बंदे मैंने अभी के लिए रख लिया है। हालांकि अगर देखो कुछ playing 11 इधर उधर होता है तो फिर जैन सैयद को आप लेकर के जा सकते हो, बंदा तगड़ा वाला है। हो सकता है मैं किसी एक ऑलराउंडर या फिर बॉलर को ड्रॉप करके मैं जैन सैयद को रख लूँ, तो वो सारा कुछ डिपेंड करेगा। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बहुत सारे चॉइसेस हैं, जैसे कि केनार लुइस हैं, फिर आते हैं जहमार हैमिल्टन हैं, आरोन जोन्स हैं, ठीक है, बहुत सारे हैं, और हुसैन तलत है। मतलब ये सारे जो बंदे हैं ना सी और बी सी के लिए बहुत अच्छे खासे चॉइसेस हैं, तो तेरा ध्यान रखना। अगर playing 11 अगर ऐसा ही टाइप का कुछ रहता है तो फिर उसके हिसाब से टॉस के हिसाब से फिर सी और बी सी डिस्कस कर लेंगे। जो भी होगा मैं बता दूंगा telegram पे, आकर के जल्दी से telegram चैनल से ज्वाइन हो जाना, और मैं फाइनल टीम दूंगा, आराम से आप खेलना, ठीक है। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए ट्रिक वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखें दोस्तों, जय हिंद।